So good morning guys, मेरा नाम है Shivam, welcome back to this new video. आज का हमारा टॉपिक है कि हम Fam App में अपना अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम Fam App के बारे में जानेंगे, आखिर Fam App क्या है। Fam App तीन साल पहले लॉन्च हुआ था इंडिया में Fampay के नाम से, जो कि फर्स्ट पेमेंट बैंक था जो टीनेजर्स या माइनर्स या फिर अंडर एटीन को राइट देता था ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने के लिए, ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए। इसके अलावा ये हमें प्रोवाइड करता था virtual and physical debit card. Virtual card और फिजिकल डेबिट कार्ड, ये दो से दो टाइप के आते थे, एक क्लासिक का कार्ड और एक आपका वीज़ा का कार्ड। बट करेंटली सिर्फ एक टाइप का ही कार्ड आता है जिसे हम कहते हैं famx card. ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम famx card के स्पेसिफिकेशन समझेंगे, इसका क्या क्या यूज़ है। पहले Fampay card ATM में वर्क नहीं करता था, बट जो आया है आपका famx card, ये आपका एटीएम में वर्क करता है। ठीक है, इसके अलावा आपको मिलते हैं फैम कॉइन्स। जब भी आप पेमेंट करते हैं यूपीआई के थ्रू तो आपको दस रुपये पेमेंट करने पर पाँच फैम कॉइन्स मिलेंगे। ठीक है, इस तरह का आपको मिलते थे। और इसके अलावा अब कार्ड्स के थ्रू भी टू इंटू फैम कॉइन्स मिल गए हैं। इसके अलावा अब हम बात करेंगे इसमें अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करेंगे। अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपके पास होना चाहिए एक Aadhaar number, Aadhaar linked mobile number, इसके अलावा पैन कार्ड। अगर आपके पास ये दो डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप अपना अकाउंट काफ़ी ईजिली क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा आप इसमें किसी भी टाइप की बैंक विजिट की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी भी टाइप की बैंक विजिट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा विदाउट बैंक अकाउंट आप अपना अकाउंट इसमें क्रिएट कर सकते हैं। तो उस अकॉर्डिंग ये एक best zero balance saving account हुआ। ठीक है, सो मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के थ्रू बताऊंगा अपना इसमें अकाउंट कैसे क्रिएट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। आगे अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पर, जो कि आप देख सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें इंस्टॉल करना है Fam App को प्ले स्टोर से। इंस्टॉल करने के बाद hey send me the money I just fam paid you back to the party, enter Fam app पर क्लिक करेंगे। इंटर Fam App पर क्लिक करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है जो कि आधार रजिस्टर्ड हो, प्लस उससे ओटीपी मिल जाए और उसमें एक वैलेट रिचार्ज होना चाहिए। देन आपको यहाँ पर अपना नाम लिखना होगा। ठीक है, नाम लिखने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पर जाना होगा and birthday as per your Aadhaar card. आपके आधार कार्ड में जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखी है डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। अपनी लोकेशन को यहाँ पर एक्सेस देंगे, परमिशन अलाउ कर देंगे। देन यहाँ पर परमिशंस अलाउ करने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप आएगा। ये देखिए हमारा Fam App Open हो चुका है, बट इसे हमें प्रॉपर यूज़ करने के लिए हमें खुद को वेरीफाई करना होगा, मतलब कुछ डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करना होगा, अपनी केवाईसी कंप्लीट करनी होगी। तो सिंपली से हमें करना क्या होगा, अपनी पहले प्रोफाइल पर हम देख लेते हैं कैसा कैसा इंटरफेस नज़र आ रहा है। तो आप देख सकते हैं प्रोफाइल में इस तरह का कुछ इंटरफेस नज़र आएगा, प्राइवेसी सपोर्ट, सेफ्टी टिप्स, इसके अलावा लॉगआउट का भी सेक्शन यहाँ पर शो हो रहा है। तो गेट वेरीफाइड पर हम सिंपली से क्लिक करेंगे। गेट वेरीफाइड पर क्लिक करने के बाद आप आधार वेरिफिकेशन आपका होगा, आधार वेरिफिकेशन डाल कर डालेंगे। आधार नंबर डालने के बाद आपके नंबर पर ओटीपी आएगी। आधार नंबर एक ज़रूर याद रखिए कि आप जो नंबर डाले हैं वो आधार से लिंक्ड होना चाहिए और ओटीपी आपकी मिल जानी चाहिए। ओटीपी डालने के बाद सिक्स डिजिट का पिन डालेंगे। सिक्स डिजिट पिन डालने के बाद आप देख सकते हैं हमारा आधार वेरीफाई हो चुका है। अब बारी है हमारे पैन कार्ड की। देन एक नेक्स्ट स्टेप पे हम अपने पैन कार्ड को वेरीफाई करेंगे। पैन कार्ड को वेरीफाई करने के लिए आपको अपना पैन नंबर डालना होगा। पैन नंबर डालने के बाद verify via quick video call. तो सिंपली से आप ऐसे टाइमिंग पर कॉल करिएगा, वीडियो कॉल, ताकि कॉल सेंटर का वो वर्किंग टाइम हो। प्लस आपका जो भी इंटरनेट है आप उसे वाईफाई से कनेक्ट करिएगा या फिर आपका फास्ट ये जो वीडियो के वाई के लिए फास्ट इंटरनेट होना बहुत ज़रूरी है। डॉक्यूमेंट्स के लिए आपको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड एक साथ रखना होगा। अगर आपके पास ये दिक्कत है कि आपके फ़ोन में पैन कार्ड है तो आप अपना अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकते, आपके पास उसकी हार्ड कॉपी होनी चाहिए, ठीक है। तो उनको पैन कार्ड दिखा देंगे, इसके बाद हमारे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे, अपना अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। इसके लिए अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर देना।
बहुत ज्यादा जरूरी है लाइक करना मैं बता नहीं सकता, बस लाइक मारो तो मिल ही जाएंगे यार। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर खटखटाओ या फिर बोतलें फोड़ो, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना।